Hello everyone, welcome to engineers education point. इस वीडियो में हम लोग DISASSEMBLY AND REASSEMBLING OF EQUIPMENT के बारे में पढ़ेंगे। तो DISASSEMBLY AND REASSEMBLY OF EQUIPMENT का मतलब क्या हो गया? डिसअसेंबली का मतलब है जो इक्विपमेंट है, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है, उसको जो है अलग करना। सपोज कीजिए कोई पार्ट खराब हो गया तो उसको क्या कीजिएगा, पूरे पार्ट को खोलते हैं हम लोग। जैसे मोबाइल है, मोबाइल का कोई आईसी में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, या फिर कोई पार्ट में प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, तो पूरे मोबाइल को खोला जाता है, ठीक है, जो भी स्क्रू जो सब चीज़ दिया हुआ है उसको खोला जाता है, तो उसको हम लोग डिसअसेंबली बोलेंगे। और रीअसेंबलिंग का मतलब हो गया जब आप खोल के ठीक कर दिए, उसके बाद क्या करेंगे, सभी सामान को फिर एक जगह इकट्ठा करके फिर जैसे लगा हुआ था वैसे उसको लगाना, तो उसको रीअसेंबली कहते हैं, ठीक है ना। तो डीअसेंबली एंड रीअसेंबली बहुत ही इंपॉर्टेंट है कोई भी इक्विपमेंट में, ठीक है ना। आप सावधानी से उसको खोलें और फिर सावधानी से उसको जो है फिर, अ, जैसे लगा हुआ था वैसे लगा देना। तो ये एक बहुत बड़ा रोल होता है, बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ती है डिसअसेंबलिंग करने में। मीन्स कोई भी आप इक्विपमेंट को खोल रहे हैं, अ, तो बहुत ही सावधानी कर, बरतनी पड़ती है। जैसे सपोज कीजिए बाइक सर्विसिंग करना है, तो जब आप क्या करेंगे, बाइक को लेके जाएँगे वहाँ पे, उसके बाद क्या करेगा, वो चक्का को खोलता है, एयर फिल्टर खोलता है, ठीक है। तो वहाँ पे जो वो चीज़ खोल रहा है वो क्या हो गया, डिसअसेंबली हो गया। मीन्स जो बाइक है उसको क्या कर रहा है, अलग अलग पार्ट को अलग अलग कर रहा है, तो उसको डिसअसेंबली बोलेंगे। और उसके बाद क्या करेगा, जब सर्विसिंग हो जाएगा तो उसके बाद फिर क्या करेगा, रीअसेंबल करेगा। मीन्स जैसे जहाँ लगा हुआ था वहाँ पे फिर लगा देगा, तो उसको रीअसेंबली बोलते हैं इक्विपमेंट का। तो इसी चीज को हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, DISASSEMBLY AND REASSEMBLY OF EQUIPMENT is a common troubleshooting technique. DISASSEMBLY और रीअसेंबली क्या है, ये कॉमन ट्रबल शूटिंग टेक्निक है, ठीक है ना। किसी भी इक्विपमेंट में अगर कोई खराबी आया है तो उसको क्या करेंगे, सबसे पहले खोलते हैं। मोबाइल का ही ले लीजिए, मोबाइल में कोई खराबी है तो क्या करेंगे, उसको पार्ट बाय पार्ट खोलते हैं, जो स्क्रू उसको जो भी चीज़ दिया हुआ है उसको खोला जाता है। टेलीविजन में कोई खराबी आया तो टेलीविजन को खोला जाता है। रेडियो में कोई खराबी आएगा तो रेडियो को खोला जाता है। लैपटॉप में कोई खराबी आता है तो लैपटॉप को खोलते हैं। तो आपको दोनों चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। डिसअसेंबली मीन्स जब आप खोल रहे हैं तो उसका नॉलेज होना चाहिए, कौन बटन कहाँ पे है, ठीक है, कौन सा स्क्रू कहाँ पे लगा हुआ है, इसका आपको नॉलेज होना चाहिए। या कैसे फैब्रिकेट है, सर्किट डायग्राम आपको पता होना चाहिए, उसका ब्लॉक डायग्राम का आपको पता होना चाहिए, वायरिंग डायग्राम का पता होना चाहिए। तब आप क्या कर सकते हैं, आसानी से उसको डिसअसेंबली कर सकते हैं, नहीं तो टूटने फूटने का चांस ज़्यादा होता है। और फिर रीअसेंबली भी आप अच्छे से तब कर सकते हैं जब आपको उस चीज़ का जानकारी होना चाहिए। तो DISASSEMBLY AND REASSEMBLY OF EQUIPMENT is a common troubleshooting technique. ये क्या है, कॉमन ट्रबल शूटिंग टेक्निक है। कोई भी चीज़ को आप करेंगे तो डिसअसेंबली करेंगे ही, इक्विपमेंट को क्या करेंगे, वहाँ जो नट बोल्ट जो भी चीज़ है उसको अलग करेंगे ही और फिर उसको इकट्ठा करेंगे। तो ये कॉमन टेक्निक है। However DISASSEMBLY and reassembly need a careful attention. Disassembly और रीअसेंबली में क्या चाहिए, केयरफुल अटेंशन चाहिए, ठीक है। अगर आपको सही से जानकारी नहीं है तो क्या कीजिएगा, वहाँ पे टूटने फूटने का चांस ज़्यादा रहता है, या फिर आप असेंबल नहीं कर सकते हैं। कभी-कभी देखिएगा जिसको जानकारी नहीं है तो वो सामान को खोल दिया, लेकिन फिर कैसे रीअसेंबल करे, कहाँ पे क्या लगाए, उसको जानकारी नहीं है। तो दोनों होना चाहिए आपके पास जानकारी, DISASSEMBLY का भी होना चाहिए और रीअसेंबलिंग का भी होना चाहिए। However, DISASSEMBLY and reassembly need a careful attention. इसमें केयरफुल अटेंशन चाहिए, सावधानी चाहिए, specially if getting to the internal working of the apparatus is difficult. अगर इंटरनल वर्किंग कर रहे हैं, बाहर बाहर कोई काम है तो, तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन इंटरनली कोई काम कर रहे हैं तो उसके बारे में केयरफुल रहना जरूरी है, ठीक है ना, और जानकारी का होना जरूरी है। Use this instruction to take a part and put back together your apparatus with ease, ठीक है। यूज these instruction, जो इंस्ट्रक्शन दिया रहता है, ठीक है, जैसे कि देखिएगा बहुत सारा सर्विस मैनुअल है या जो मैनुअल होता है उसमें दिया रहता है कैसे आपको खोलना है या कैसे लगाना है। तो यूज this, these instruction, वो जो इंस्ट्रक्शन है उसको यूज करना है। टू टेक ए पार्ट, अलग करना, and put back together. Take a part मतलब वही DISASSEMBLY का बात हो गया, अलग अलग करना सभी चीज को, और फिर जो है बैक टुगेदर, फिर उसको क्या करेंगे, एक साथ जो है इकट्ठा करेंगे, एक साथ उसको असेंबल करेंगे। Your apparatus with ease, आसानी से आप इस चीज को कर सकते हैं। उसके लिए आपको इंस्ट्रक्शन जो है, जो इंस्ट्रक्शन है उसको फॉलो करना चाहिए, आपको जानकारी होना चाहिए, है ना। चलिए अब है DISASSEMBLY. आप समझ गए DISASSEMBLY का मतलब जो सिंपल शब्दों में है, जब भी आप किसी चीज को खोल के अलग करते हैं, जैसे सपोज कीजिए लैपटॉप में कोई खराबी आ गया, तो उसके लिए क्या करेंगे, लैपटॉप को खोलना पड़ेगा। तो खोलेंगे तो खोलने का जो प्रक्रिया है उसको DISASSEMBLY बोलते हैं, ठीक है। DISASSEMBLY, disassembling anything is best done with the help of a manufacturer supplied, uh, service manual और अदर डॉक्यूमेंटेशन। कह रहा है डिसअसेंबलिंग जो है किसी चीज को जो है आप अलग-अलग करते हैं, किसी चीज को खोलते हैं, ठीक है, तो उसके लिए जो है is best done with the help of manufacturer supplied service manual. देखिए जो भी मैन्युफैक्चरर होता है ना, तो वो सर्विस मैनुअल देता है, ठीक है ना, वो उसमें आपको बताया रहता है किस तरह से आपको अलग करना है पार्ट बाय पार्ट को, या हर एक पार्ट के बारे में बताया रहता है, तो वो जानकारी रहता है, तो उसको फॉलो करना चाहिए। जो सर्विस मैनुअल दिया जाता है उसको फॉलो करना चाहिए, या फिर अदर डॉक्यूमेंट जो कंपनी के द्वारा दिया गया है, ठीक है ना, तो उसको फॉलो करना चाहिए। तो उससे क्या होगा, आपको प्रॉब्लम आने वाला नहीं है, तो उसको फॉलो करना चाहिए। Unfortunately there are situation when this data is not included in the product manual. और जब इस तरह के डेटा जो है अवेलेबल नहीं रहता है प्रोडक्ट मैनुअल में, मतलब प्रोडक्ट जो आप ले रहे हैं उसमें अगर इस तरह का डेटा, अ, नहीं अवेलेबल है, तो उस समय में फिर क्या होता है, प्रॉब्लम आती है। When it comes to unlocking their product, जब उसके प्रोडक्ट को आप अनलॉक करते हैं, मतलब खोलते हैं किसी भी सामान को, जैसे मोबाइल है उसको खोलना है, ठीक करना है, certain brand appears to take great satisfaction is being very क्रिप्टिक। तो कुछ जो ब्रांड होते हैं वो क्या करते हैं, वो वो अपना जो है डिसअसेंबलिंग का, ठीक है ना, जो कैसे कैसे कहाँ पे क्या लगाया हुआ है, किस तरह का है, उसको जो है क्रिप्टिक रहता है, मीन्स मिस्टेरियस रहता है, मतलब वो एक तरह का राज बना के रखता है जो उसको कोई भी जो है आसानी से खोल नहीं सके, ठीक है ना। देखिएगा वहां पे उसके पास जाइएगा सर्विस सेंटर में, तो वो जो है आपको खोल करके ठीक कर देगा, ठीक है ना। तो इस तरह का रहता है। Opening the equipment without causing any damage is always the hardest aspect of repairing it. कह रहा है opening the equipment without causing any damage, आप इक्विपमेंट को खोल रहे हैं, आप कोई गैजेट को खोल रहे हैं, ठीक है ना, और बिना कोई डैमेज को खोल रहे हैं, ये बहुत बड़ा एक चैलेंज होता है। Is always the hardest aspect of repairing it, ठीक है ना, बहुत ही हार्डेस्ट एस्पेक्ट है। मीन्स जब आप उससे कोई ठीक करवाने जाता है, जब आप टेक्नीशियन है, आप एक टेक्नीशियन है और आपसे जब ठीक करवाने जा रहा है तो आपसे एक्सपेक्ट करता है जो आप किसी भी चीज़ को तोड़ फोड़ ना करे या स्क्रू जो है या कोई भी चीज़ कहीं पे प्रॉब्लम नहीं हो, ऐसा नहीं हो जो एक चीज़ ठीक करने के चक्कर में दो चीज़ और ख़राब कर दे, ठीक है ना। तो वो लैक ऑफ नॉलेज के कारण होता है। मीन्स जब आप वो मैनुअल जो दिया गया है उसको फॉलो नहीं करते हैं, या फिर आपको अच्छे से जानकारी नहीं है, सर्किट डायग्राम के बारे में नहीं पता है, वायरिंग डायग्राम के बारे में पता नहीं है, कैसे कहाँ पे कौन चीज़ असेंबल किया गया है, कैसे लगाया जाता है, तो फिर उस तरह का जो है टूट फूट का चांस ज़्यादा होता है। तो ये सब चीज़ का जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये हो गया DISASSEMBLY. नेक्स्ट है रीअसेंबली। अब आप किसी भी इक्विपमेंट को खोलते हैं तो फिर उसको गैदर करना है, ठीक करने के बाद फिर क्या करते हैं हम लोग, जैसे जहां जो चीज़ लगा हुआ है वैसे ही उसको फिर जो है लगा दिया जाता है। आफ्टर इक्विपमेंट रिपेयर, इक्विपमेंट जब रिपेयर हो जाता है, ठीक हो जाता है, तो उसके बाद क्या होता है, all parts should be reassembled correctly together without any external force. जब कोई भी इक्विपमेंट को आप रिपेयर कर देते हैं तो सभी पार्ट, जितना भी पार्ट था उसको क्या किया जाता है, रीअसेंबलिंग किया जाता है, फिर से जो है एक जगह इकट्ठा करके जहां जो पार्ट लगा हुआ था वहां लगाना पड़ता है सही सही, बिना कोई एक्सटर्नल फोर्स के। अगर आप सही से लगा रहे हैं, सही जानकारी है, तो कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया जाएगा, कोई स्क्रू ही कस रहे हैं तो सिंपली अगर सही से वो जो है उसका मिला करके आप क्या कसिएगा तो आसानी से कसा जाता है, कोई आपको एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत नहीं पड़ रही है। अगर आप एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं मतलब कहीं ना कहीं आप जो है रीअसेंबलिंग करने में प्रॉब्लम आपको आ रही है। You can easily reassemble if, if you remember how to disassemble the pieces. बिल्कुल सही बात है, कह रहा है आप रीअसेंबल जो है बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। कब? जब आपको याद है, आपको रिमेम्बर है किस तरह से आप डीअसेंबली किए थे। मतलब जब आप इक्विपमेंट को खोल रहे हैं, मोबाइल को ही खोले तो कौन पार्ट को कहाँ से खोले हैं, कैसे खोले थे, इस चीज़ का अगर जानकारी है तो फिर आप उस चीज़ को वहाँ पे आसानी से लगा सकते हैं। तो जब आप डीअसेंबल करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा चीज़ को कहाँ से हम खोल रहे हैं, कहाँ से हटा रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो फिर आपको रीअसेंबल करना उतना ही आसान हो जाएगा।
So the knowledge of circuit diagram with wiring and components is necessary for reassembling any equipment. और इसके लिए जो है रीअसेंबली के लिए क्या चाहिए, आपको नॉलेज चाहिए किस चीज़ का, सर्किट डायग्राम का। सर्किट डायग्राम की मदद से कहाँ पे कौन कंपोनेंट लगा हुआ है उसका जानकारी होना चाहिए, किसका क्या फंक्शनिंग होता है ये जानकारी होना चाहिए, वायरिंग डायग्राम का आपको जानकारी होना चाहिए। तो बहुत ही आसानी से आप रीअसेंबलिंग कर सकते हैं इक्विपमेंट का। तो रीअसेंबलिंग और डीअसेंबलिंग ये बहुत ही कॉमन ट्रबल शूटिंग टेक्निक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी आप इक्विपमेंट को जब आप उसका मतलब उपचार करते हैं तो आप डीअसेंबली और रीअसेंबली दोनों चीज करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग D DISASSEMBLY AND REASSEMBLY OF EQUIPMENT को देखें। आई होप कि आप लोगों को समझ आया होगा। Thank you for watching this video, thank you so much.